Hey guys, welcome और welcome back to Humanities Corner. Hope you and all are doing well. तो यार आज के video के अंदर हम class 12 geography का chapter number 8 international trade पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये हमारी जो फर्स्ट बुक है human geography, उसका लास्ट चैप्टर होने वाला है, ठीक है। तो ये बेसिकली एक one shot lecture होगा। हम बेस्ड ऑन रेशनलाइज सिलेबस, यानी जो नया सिलेबस है 2023-2024 के अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। नोट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और हम रिपीटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आफ्टर एवरी टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर आप ओल्ड एनसीईआरटी अभी तक यूज़ कर रहे हो तो उसके अंदर ये चैप्टर चैप्टर नंबर 9 है, ठीक है, लेकिन नई एनसीईआरटी के अंदर chapter number 8 है, ठीक है। अब जो पुरानी एनसीईआरटी है उसमें से जो हमारा पेज नंबर 84 है और 85 के अंदर से एक कंप्लीट टॉपिक को एलिमिनेट कर दिया गया है, यानी उसे अब हमें नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो कौन सा है वो टॉपिक? वो टॉपिक है important aspect of international trade, ठीक है। इसके भी तीन सब पॉइंट्स है, volume of trade, composition of trade and direction of trade. ये हमें पूरा नहीं पढ़ना है, ठीक है। 85 हाफ पेज हमारा एलिमिनेट हो गया, बाकी balance of trade वगैरह से आगे हमें पूरा पढ़ना है, जो आज हम इस लेक्चर के अंदर फिनिश करने वाले हैं, ठीक है। बहुत छोटू सा लेक्चर होने वाला है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ट्रेड समझ लेते हैं। ट्रेड का सीधा सा मतलब है कि वॉलेंट्रली एक्सचेंज, यानी इच्छा अनुसार आपने अपनी गुड्स या सर्विसेज को एक्सचेंज किया है, ठीक है, भले ही पैसे के बदले या फिर गुड्स के बदले किया है, ठीक है। अब इसके अंदर बेसिकली दो पार्टीज रिक्वायर्ड होती है, एक सेलर होती है और एक बायर होती है, ठीक है। काफ़ी बार पीपल बार्टर भी कर लेते हैं कि मैंने आपको पेंसिल दिया, आप बदले में मुझे पेन दे दो, ठीक है। अब दो लेवल पे ट्रेड को प्रैक्टिस किया जा सकता है, एक नेशनल ट्रेड यानी विद इन कंट्री जब हो रहा है, एक होता है international trade यानी आउटसाइड द कंट्री जब हम ट्रेड करते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर में हमें international trade के बारे में पढ़ना है। तो international trade से हमारा मतलब है कि exchange of goods and services among countries across national border की, यानी आप अपने नेशनल बॉर्डर के बाहर गए हो, आपने किसी दूसरी कंट्री से ट्रेड किया है, कुछ खरीदा है या कुछ बेचा है, ठीक है। अब international trade हमें क्यों करना है, क्या इंपॉर्टेंस है? तो सिंपल सा रीज़न है कि कोई भी कंट्री अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। कुछ कंट्रीज़ के अंदर मिनरल्स कम होते हैं, वो एग्रीकल्चरली बहुत ज़्यादा डेवलप होती है, तो वो बाहर क्या करती है, अपने ग्रेन्स को इंपोर्ट करती है और बदले में मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करके या फिर मिनरल से बने हुए जो गुड्स हैं उनको इम्पोर्ट कर लेती है, ठीक है। क्योंकि कोई भी एरिया अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट नहीं है, दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट है, इसीलिए international trade बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे चलते हैं भैया, तो नेक्स्ट टॉपिक आता है दैट इज Barter system. तो barter system initial form of trade था जो प्रिमिटिव यानी पुरानी सोसाइटीज़ के अंदर होता था, बिकॉज उस टाइम पे पैसा नहीं था, मनी नहीं थी, करेंसी नहीं थी, ठीक है।
अब मेजर डिफिकल्टी जो थी Barter system में उसको ओवरकम कर दिया by the introduction of money. Suppose मेरे को पेन चाहिए और मेरे पास पेंसिल है, तो मेरे को कोई ऐसा बंदा ढूंढना पड़ेगा जिसे बदले में पेंसिल चाहिए और वो मुझे इन रिटर्न Barter के थ्रू पेन दे दे, ठीक है। तो एक बहुत डिफिकल्ट टास्क होता था, बट जैसे ही पैसा इंट्रोडक्शन में आया, करेंसी इंट्रोडक्शन में आई, तो ये प्रॉब्लम हमने ओवरकम कर ली, ठीक है। आगे चलते हैं तो जब पहले पेपर या कॉइन करेंसी नहीं हुआ करती थी तो उस टाइम पे बहुत ही रेयर जो एक्सपेंसिव होते थे, रेयर, अ, ऑब्जेक्ट्स होते थे जिनकी काफ़ी हाई इंट्रिंसिक वैल्यू होती थी, बहुत इंपॉर्टेंस रखते थे, ठीक है। ऐसे ही हर जगह पे नहीं मिलते थे, बहुत रेयरली मिलते थे। जैसे कि, अ, फिल स्टोन हो गया, ऑब्सिडियन हो गया, शेल्स हो गई, टाइगर के पॉज हो गए, वेल का तिथ हो गया, डॉग की स्किन हो गई, तिथ हो गए, फर हो गए, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड एट्सेट्रा। इनको as a form of money use किया जाता था अपने गुड्स को खरीदने के लिए, ठीक है। आगे चलते हैं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात दी गई है, इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है कि जो आज के टाइम पे हम वर्ड यूज़ करते हैं सैलरी, वो एक लैटिन वर्ड से आया है जो था सेलेरियम। उसका मतलब होता था पेमेंट बाय सॉल्ट। तो पहले क्या होता था, जो सॉल्ट प्रोड्यूस करने का तरीका था वो अननोन था एंड इसको सिर्फ और सिर्फ रॉक सॉल्ट के थ्रू बनाया जा सकता था, जो बहुत ज़्यादा रेयर था और एक्सपेंसिव था, ठीक है। तो इसीलिए, अ, सेलेरियम यहाँ से वर्ड आया, because रॉक सॉल्ट से जो सॉल्ट एक्सट्रैक्ट कर लेता था उसकी काफ़ी हाई वैल्यू हो जाती थी और वो कोई भी गुड अपनी मर्जी का खरीद सकता था, ठीक है। तो यहाँ से, अ, सैलरी टर्म आया है and this is how salt became the mode of payment in primitive societies, ठीक है। आगे चलते हैं तो हमें एक, अ, स्टोरी दी गई है कि हर साल जनवरी के अंदर जब हार्वेस्ट सीजन होता है तो एक जोनबील मेला लगता है, कहाँ पे? जागी रोड के अंदर, जो 35 किलोमीटर्स दूर है। कहाँ से? गुवाहाटी से। गुवाहाटी किधर है? असम में, ठीक है। तो असम के अंदर एक ट्राइबल मेला लगता है, ठीक है। एंड पॉसिबली अभी तक एक ओनली फेयर है इंडिया के अंदर जो Barter system के थ्रू अभी तक चल रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर बेसिकली एक बहुत बड़ी मार्केट ऑर्गेनाइज की जाती है जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स और कम्युनिटीज़ के लोग पार्टिसिपेट करते हैं एंड अपने गुड्स को एक्सचेंज करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन आया था 2018 में 3 नंबर में, in the light of the above paragraph justify the values of barter system in the life of tribal communities. तो हमें जस्टिफिकेशन देना है। आज भी बहुत सारी जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं वो इन डेवलप्ड एरिया से पिछड़ के जंगल में ही रहती है, ठीक है। एंड वहीं से जो भी उनको प्रोडक्ट्स मिलता है उसको एक दूसरे से एक्सचेंज करके अपना गुजारा कर रही होती है, ठीक है। तो इसी के बारे में हमने थोड़ा सा लिखना है, हम लिख सकते हैं इजीली। आगे चलते हैं तो नेक्स्ट टॉपिक आता है हिस्ट्री ऑफ international trade. तो बेसिकली हमने यही जर्नी पढ़नी है कि जब एंशिएंट टाइम था, पुराने टाइम के अंदर transporting goods over long distance was risky, ठीक है, बिकॉज मोड्स ऑफ transport नहीं है, घने जंगल होते थे, एनिमल्स का भी डर रहता था, बहुत सारे फैक्टर्स होते थे, ठीक है। इसीलिए जो ट्रेड था वो लोकल मार्केट्स तक रिस्ट्रिक्टेड था और ट्रेड में भी उस टाइम पे बहुत बेसिक जो आपकी नीड्स होती थी कि आपको खाना चाहिए, आपको कपड़े चाहिए, वो Barter के थ्रू चल रहा होता था, ठीक है। लग्जरी आइटम्स के अंदर ट्रेड स्टार्ट नहीं हुआ था।
अब लेकिन after a point of time जब धीरे धीरे लोगों के पास पैसा आने लगता है, ये जो पावर क्लास ये एग्जिस्टेंस में आने लगती है, तो हम सिल्क रूट का एग्जाम्पल बहुत बार पढ़ के आते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये एक लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड रूट था जो कि रोम को चाइना से 6000 किलोमीटर का रूट था, रोम को और चाइना को कनेक्ट करता था, ठीक है। अब बेसिकली यहाँ इस रूट के थ्रू जो ट्रेडर्स होते थे वो चाइनीज सिल्क, रोमन वूल या फिर प्रेशियस मेटल, ये जो लग्जूरियस आइटम्स हैं इनको transport करके लाते थे कहाँ पे, इंडिया में, पर्शिया में और सेंट्रल एशिया के अंदर। और यहाँ पे जो पैसे वाले लोग थे वो इन चीज़ों को खरीदते थे, ठीक है। तो पहले क्या था, बेसिक नीड के लिए ट्रेड होता था, लेकिन धीरे धीरे जब क्लास पावर हाथ में आने लगी, लोग रिच होने लगे, तो लग्जूरियस आइटम्स का ट्रेड स्टार्ट होने लगा जो दूसरे दूसरे एरिया से लोगों के थ्रू, इंटरमीडिएट पॉइंट्स के थ्रू उन रिच पीपल तक पहुंचाए जाते थे, ठीक है। उसके बाद ट्वेल्थ और थर्टीन सेंचुरी के अराउंड जो यूरोप और एशिया के बीच में ट्रेड बहुत ज़्यादा ग्रू होने लगा एंड इसी टाइम पे अमेरिका को भी डिस्कवर किया गया था, ठीक है। तो similarly fifteen century onwards European colonialism start होने लग गया था। यूरोप या फिर जो फ्रेंच थी वो अपनी कॉलोनीज वगैरह बनाने लग गए थे, ठीक है, ब्रिटिश और ये सारी चीज़ें। तो अब इसके अंदर एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है कि कॉलोनीज़ बनाते थे, वो हम सबको आइडिया है कि सपोज इंडिया को अगर अपनी कॉलोनी बनाया तो यहाँ से रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करना है और उनको अपनी कंट्री लेके जाना है, अपना बेनिफिट कराना है, ये सारी चीज़ें अब स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। ये भी एक तरीके का ट्रेड था, ऑब्वियस सी बात है। अब यहाँ पे हमें एक स्लेव ट्रेड बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो स्लेव ट्रेड से हमारा मतलब ये है कि जो पुर्तगीज़, डच या फिर ब्रिटिशर्स होते थे वो अफ्रीकन नेटिव्स को कैप्चर करते थे एंड उनको फोर्सफुली, जो अभी उन्होंने अमेरिका को डिस्कवर किया था, because recent times में ही थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी के अराउंड अमेरिका को डिस्कवर किया गया था, वहाँ पे उनको फोर्सफुली भेजा जाता था एज अ प्लांटेशन लेबर, ठीक है। तो यहाँ से स्लेव ट्रेड स्टार्ट होने लग गया कि वो लोगों को पकड़ पकड़ के भेजने लग गए थे, ठीक है। उसके बाद भाई अराउंड एटीन सेंचुरी के आसपास हमारा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ जाता है, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से सिंपल सा मतलब था कि जो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशंस जो थे वो अपनी कॉलोनी से raw material, for example cotton को इंपोर्ट करके उधर लेके जाते थे, मैनचेस्टर्स लेके जाते थे एंड वहाँ से उसका कपड़ा बना के दोबारा इंडिया के अंदर इंपोर्ट करते थे, ठीक है, सॉरी एक्सपोर्ट करते थे। तो उन्होंने क्या किया, इंडिया से या अपनी कॉलोनी से रॉ मटेरियल को इंपोर्ट किया, अपनी कंट्री में ले जाके उसका गुड़ बनाया एंड उसको वापस से दूसरी कंट्रीज़ के अंदर एक्सपोर्ट किया, ठीक है, back to non industrialised nation जहाँ पे इंडस्ट्रीज नहीं आई थी, मशीनरीज नहीं थी, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है यार, एक है इंपोर्ट हमारी भैया और एक है एक्सपोर्ट, ठीक है। तो इंपोर्ट से मतलब है हमारा, रियली सॉरी ये तो अच्छा उनको लगा हाईलाइट है, ठीक है। इंपोर्ट से मतलब है जब हम किसी चीज़ को अपने देश में लेके आते हैं, खरीद के लाते हैं, दैट इज आयात, ठीक है। और एक्सपोर्ट से मतलब है जब हम उसको देश से बाहर बेचते हैं, यानी निर्यात, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, import I for in, export E for out, exit आपने किया, ठीक है। तो ये हो गया।
उसके बाद नाइनटीन सेंचुरी के अंदर इंडस्ट्रियल जो नेशंस थे आपस में एक दूसरे के प्रिंसिपल कस्टमर्स बन गए थे, बिकॉज नाइनटीन सेंचुरी तक उन्होंने अपनी अपनी कंट्रीज़ के अंदर इंडस्ट्रीज़ खड़ी कर ली थी, ठीक है। अब उनमें कंपटीशन बढ़ गया था, अमेरिका के गुड्स ब्रिटेन के अंदर जा रहे हैं, ब्रिटेन के गुड्स फ्रांस में जा रहे हैं, तो अब इंडस्ट्रियलाइज नेशंस के विद इन ट्रेड बढ़ गया है, ठीक है। उसके बाद वर्ल्ड वॉर वन होता है और सेकंड होता है। इसके टाइम पे क्या होता है, काफ़ी सारे ट्रेड टैक्सेस और रिस्ट्रिक्शंस इंपोज किए जाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाया जा सके, ठीक है। एंड उसके बाद जब पोस्ट वॉर पीरियड यानी 1945 के बाद से काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस इमरजेंस में आती है, जैसे गेट आती है, वर्ल्ड बैंक आता है, etcetera etcetera, which helped in reducing trade tariffs, ठीक है। तो इस टॉपिक में बेसिकली हमें ये बताया गया है कि पहले एंशिएंट टाइम्स के अंदर क्या होता था, जो ट्रेड था वो लोकल मार्केट्स तक रिस्ट्रिक्ट था बिकॉज ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा रिस्की था, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे सिल्क रूट के बारे में हमने पढ़ा, जब लोगों के पास पैसा आने लगा तो लग्जरी आइटम्स को दूसरी कंट्रीज से एक्सपोर्ट करके लोग इधर लाने लगे, ठीक है। उसके बाद ट्वेल्थ थर्टीन सेंचुरी के अराउंड अमेरिका को डिस्कवर किया गया, ठीक है। फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर यूरोप ने, यूरोपियन जितने भी नेशंस थे, फ्रांस था, ब्रिटेन था, डच था, इन्होंने अपनी कॉलोनीज बनाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। इवेंचुअली उससे क्या होने लगा, अपनी कॉलोनीज के अंदर ये स्लेव ट्रेड करने लगे, वहाँ से लोगों को पकड़ते थे, उनसे बंधुआ मजबूरी करवा मजदूरी कराते थे, सॉरी, ठीक है, बॉन्डेड लेबर एक तरीके का। उसके बाद क्या हुआ, फिफ्टीन सेंचुरी तक ये स्टोरी हो गई। सेवनटीन एटीन सेंचुरी के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया। अब ये लोग क्या करने लगे, अपनी कॉलोनी से रॉ मटेरियल को लेके जाते थे अपनी कंट्री के अंदर, वहाँ पे इंडस्ट्री सेटअप थी तो वहाँ से मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को बनाते थे एंड उसको वापस से लेके आते थे अपनी कॉलोनीज के अंदर और बेचते थे, ठीक है। उसके बाद नाइनटीन सेंचुरी के आसपास इंडस्ट्रियल नेशंस ही एक दूसरे के प्राइमरी कंज्यूमर्स कस्टमर्स बन गए, ठीक है। उसके बाद वॉर आ गया, ठीक है। तो वॉर के अंदर ट्रेड, टैक्सेस, टैरिफ्स, रिस्ट्रिक्शन, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई। लेकिन जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुए दोनों ही आफ्टर 1945, तो काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस एग्जिस्टेंस में आई, जैसे गेट हो गया, डब्ल्यूटीओ हो गया, इसके बाद भाई अपना वर्ल्ड बैंक हो गया, आईएमएफ हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा, जो इन चीज़ों को अब कंट्रोल करने लगी है, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है, that is why does international trade exist. क्यों एग्जिस्ट करता है international trade? Because specialisation in production, ठीक है। अगेन हर कंट्री सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। जिस एरिया के अंदर मिनरल्स ज़्यादा है वो most probably mineral based products के अंदर या मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ के अंदर स्पेशलाइज करेगी। वहीं अगर हम दूसरी कंट्री का एग्जांपल लेते हैं जहाँ पे एग्रीकल्चरल बहुत ज़्यादा होती है, लैंड बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, तो वहाँ पे एग्रो बेस्ड जो प्रोडक्ट्स होंगे वो उसमें स्पेशलाइज करेगी, ठीक है। तो कोई भी जो एरिया है वो हर फील्ड के अंदर स्पेशलाइज नहीं हो सकता, रेदर जो भी रिसोर्सेज उसके पास अवेलेबल है वो उस फील्ड में स्पेशलाइज होता है, एंड जिन एरियाज के पास वो रिसोर्सेज नहीं है वो उनको एक्सपोर्ट कर देता है, सामान को बेच देता है, ठीक है। अब international trade कुछ प्रिंसिपल्स पे बेस्ड है। सबसे पहला कंपैरेटिव एडवांटेज है। ऑब्वियसली बात है हमारे पास मिनरल्स नहीं है, हम कहीं और से इंपोर्ट करके लाएंगे तभी तो हमारा यहाँ पे गुजर बसर होगा। बहुत सारे ऐसे सब्सटेंसेस हैं या मटेरियल्स हैं जो हमको डेली लाइफ में चाहिए होते हैं, ठीक है। इसके अलावा complementary and transferability of goods and services, ठीक है, आपने क्या किया, एक दूसरे को गुड्स और सर्विसेज ट्रांसफर किया based on your mutual negotiation या आपको जो भी म्यूचुअल बेनिफिट होता है उसके बेसिस पे, ठीक है। अब म्यूचुअली बेनिफिशियल होता है टू द ट्रेडिंग पार्टनर्स, इसीलिए ऑब्वियसली बात है वो ट्रेड कर रहे हैं, अपना नुकसान तो कोई कराएगा नहीं, ठीक है। तो पाँच नंबर में क्वेश्चन आया था 2017 में, in modern times international trade is the basis of world economy. आपने बताना है कि क्यों international trade बेसिस है आपका वर्ल्ड इकोनॉमी का। अभी आगे हम Balance of Trade भी पढ़ेंगे, उसका पार्ट भी आप थोड़ा बहुत इसके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। आ गया टॉपिक भाई बेसिस ऑफ international trade. तो अब काफ़ी सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं international trade के लिए। बेस्ड ऑन दैट हम कुछ कुछ पढ़ेंगे। सबसे पहला है डिफरेंस इन natural resources, ठीक है। उसके अंदर पहला फैक्टर आता है जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर। जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर से हमारा मतलब है टोपोग्राफी, ठीक है। अब इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो हमारे यहाँ पे बहुत सारी डाइवर्सिटी है। नॉर्थ में माउंटेन्स है, फिर इसके बाद नदर्न प्लेन आ जाती है, फिर साउथ के अंदर इधर वाली साइड हमारे वेस्ट में डेजर्ट्स है, ठीक है। नीचे हमारे पास वो आ जाते हैं, घाट्स आ जाते हैं नीचे की तरफ अगर हम आते हैं, ठीक है। तो टोपोग्राफिकल जो डिफरेंस है it ensures diversity of crops and animal race, ठीक है। माउंटेन्स में अलग तरीके के क्रॉप्स होते हैं, साउथ के अंदर चावल ज़्यादा हो रहा होता है, नॉर्थ के अंदर वीट ज़्यादा हो रहा होता है, ठीक है। तो जो लो लैंड एरियाज होते हैं वहाँ पे एग्रीकल्चरल पोटेंशियल ज़्यादा होता है। सिमिलरली जो माउंटेन एरियाज है वहाँ पे टूरिज्म ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। सेकंड अगर हम बात करते हैं दैट इज मिनरल रिसोर्सेज। तो different different sort of mineral अलग अलग जगह पे अवेलेबल है, तो ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए। फॉर एग्जांपल छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, बिहार, इनके अंदर मिनरल ज़्यादा है, तो यहाँ पे हमारे पास मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री ज़्यादा मिलेगी कंपेयर टू साउथ या फिर नॉर्थ, ठीक है। आगे चलते हैं climate. तो climate influences the type of flora and fauna, ठीक है। बेस्ड उसी के मौसम के वेदर के बेसिस पे ही तो क्रॉप्स होते हैं ना, और उसी टाइप के एनिमल्स हमें वहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल वूल जो प्रोडक्शन है वो कोल्ड रीजन के अंदर होती है, वहीं बनाना, रबर, कोको ये सब ट्रॉपिकल रीजन्स के अंदर ग्रो हो रहे होते हैं, ठीक है। तो ये एक डिफरेंस आता है। अच्छा, 2019 में क्वेश्चन आया था international trade is mutually beneficial to nation, ठीक है। एनालाइज द स्टेटमेंट, ऑब्वियसली बात है अगर दो नेशंस एक साथ ट्रेड कर रहे हैं तो वो दोनों के लिए बेनिफिशियल होना चाहिए। मेरे पास एग्रो बेस्ड प्रोडक्ट कम है, मेरे पास वीट नहीं है, आप मेरे को वीट एक्सपोर्ट कर दो, ठीक है, मैं बदले में आपको मिनरल्स दे दूंगा या पैसे दूंगा। पैसे भी दिया तो आपके पास फॉरेन करेंसी आई है, रिजर्व्स आए हैं, पैसा आया है जो आपकी कंट्री के ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए एसेंशियल होगा, ठीक है। Second question is the difference in national resources is the basis of international trade. हमने इस सिचुएशन सॉरी स्टेटमेंट को एनालाइज करना है, पाँच नंबर में आया था 2019 में, तो अभी अभी हम पढ़ के आए हैं, जस्ट वही लिखना है, ठीक है। सेकंड फैक्टर आता है दैट इज population फैक्टर्स. इसके भी हम दो सब फैक्टर्स कर सकते हैं। पहला है कल्चरल फैक्टर। हर एक जो एरिया होता है उसके कुछ डिफरेंट फॉर्म ऑफ आर्ट या क्राफ्ट होता है जिसके लिए बेसिकली वो फेमस होता है अदर एरियाज़ के अंदर, ठीक है। एग्जाम्पल ईरान के अंदर कारपेट्स बहुत फेमस है, नॉर्थ अमेरिका का लेदर बहुत फेमस है, इंडोनेशिया का बटीक क्लोथ बहुत फेमस है। इंडिया की एग्जाम्पल बात बात करते हैं तो कश्मीरी शॉल बहुत फेमस है, है ना। तो ये कल्चरल फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं, काफ़ी सारे लोगों को अट्रैक्ट करते हैं एक तरीके से, है ना। आप घूमने जाते हो किसी भी स्पेसिफिक प्लेस पे, आप वहाँ से कुछ ना कुछ लेके आते हो, ठीक है। तो ये भी बहुत मेजर है international trade के लिए एक तरीके से। नेक्स्ट वन है साइज ऑफ population. तो जो डेंसली पॉपुलेटेड जो कंट्रीज़ होती है वहाँ पे large volume of internal trade होता है, because obvious सी बात है वहाँ पे population ज़्यादा है तो एग्रीकल्चरल जो कंजप्शन है वो भी ज़्यादा होगी, इंडस्ट्रियल जो प्रोडक्ट्स है उनकी कंजप्शन भी ज़्यादा होगी लोकल मार्केट्स के अंदर। तो वहाँ पे कंपेयर टू एक्सटर्नल ट्रेड हमें इंटरनल ट्रेड ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। And similarly based on standard of living, जब आपके पास जो कंट्री डेवलप्ड है वहाँ पे बेटर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स को इम्पोर्ट किया जाता है, ठीक है, तो वो भी population का साइज़ ही इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है। थर्ड पे आते हैं तो that is stage of economic development. अब हर country different different economic development की स्टेजेस पे होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल जो एग्रीकल्चरल कंट्रीज़ हैं वहाँ पे एग्रो प्रोडक्ट्स को एक्सचेंज करके आप बदले में मैन्युफैक्चर्ड गुड्स ले रहे होते हैं। सिमिलरली जो इंडस्ट्रियलाइज नेशन है वहाँ पे मशीनरीज को एक्सपोर्ट करके बदले के अंदर फूड ग्रेन्स या फिर बाकी रॉ मटीरियल्स, चीनी एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारे सामान लिए जा रहे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं so that is extent of foreign investment, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है जब कोई दूसरी कंट्री आपकी या कोई भी जो भी इंडस्ट्रियलिस्ट है, बिजनेसमैन है, वो एक प्लेस पे आके अगर इन्वेस्ट करता है तो वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ लगती हैं, मैन्युफैक्चरिंग और ज़्यादा स्केल पे होती है, जिससे इवेंचुअली ट्रेड बढ़ता है, ठीक है। तो जो foreign investment जो कैपिटल आती है वो ट्रेड को बूस्ट करती है, स्पेशली डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर, ठीक है। तो because वहाँ पे माइनिंग, आप पैसा आ गया तो ऑब्वियसली बात है आपके पास मिनरल्स है, लेकिन माइनिंग के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए होता है, ठीक है। तो जब कोई इन्वेस्ट करता है वहाँ पे तो आप माइनिंग कर सकते हैं, ऑयल ड्रिलिंग कर सकते हैं, अच्छे इंजीनियरिंग या मशीनरी को यूज़ करके प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को बेटर कर सकते हैं, क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। And plantation agriculture etcetera etcetera. Fifth one is transport, ठीक है। तो जैसे जैसे हमारा जो भी transport नेटवर्क है, भले वो रेलवेज़ है, ओशियन जो भी इनलैंड वाटरवेज है, सी रूट्स है, जितना आप बोट ज़्यादा इन्हांस कर रहे हो या फिर एयर transport अगर आपका जो भी है, okay cool. Next one is transport. तो ऑब्वियसली बात है जिस कंट्री का जितना डेवलप्ड transport नेटवर्क होगा आप सामान को उतनी जल्दी दूसरे एरियाज़ के अंदर इंपोर्ट कर सकते हो या वहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हो। अलॉन्ग विद that जो रेफ्रिजरेशन एंड प्रिजर्वेशन की जो भी बेटर फैसिलिटीज़ आज के टाइम पे अवेलेबल है उससे आप सामान को ज़्यादा टाइम तक स्टोर कर सकते हो। सिमिलरली जो भी बड़े बड़े शिप्स जाते हैं उनके लिए सेपरेट कंटेनर्स बनवाए जाते हैं जिसके अंदर सामान को अच्छे से प्लेस करके बिल्कुल प्रोटेक्टेड वे से ले जाया जा सकता है। तो transport भी काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिबल है इंटरनल international trade के लिए, ठीक है। अब 2023 के अंदर तीन नंबर में क्वेश्चन आया था, explain how the size of population and the stage of economic development are the basis of international trade. तो ये टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे एक क्वेश्चन भी आ सकता है पाँच नंबर में, जिसमें आपने सारे पॉइंट्स को एक्सप्लेन करना पड़ेगा, या फिर सेपरेटली भी एक दो पॉइंटर्स को पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आता है that is balance of trade. तो balance of trade से मतलब है हमारा volume of goods and services जो कि इंपोर्ट हुई है या एक्सपोर्ट करी है एक कंट्री ने, ठीक है, तो वही होता है, वो रिकॉर्ड होता है। अब ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, एक होता है फेवरेबल या फिर पॉजिटिव balance of trade. अगर आपका एक्सपोर्ट ज़्यादा है और इंपोर्ट कम है, यानी आपने सामान को ज़्यादा बेचा है और कम खरीदा है, ठीक है, तो ऑब्वियसली आपको बेनिफिट हो रहा है। वही ऑन कॉन्ट्रारी टू this, अगर आपने इंपोर्ट ज़्यादा है, आप दूसरी कंट्री से खरीद ज़्यादा रहे हैं एंड बेच कम रहे हैं, एक्सपोर्ट कम है, तो वो अनफेवरेबल या फिर नेगेटिव balance of trade है, ठीक है। तो obviously negative balance of trade से आपके फाइनेंशियल रिजर्व्स जो है वो एग्जॉस्ट होते हैं, ठीक है, because बहुत पैसा लग रहा है क्योंकि आप सामान बहुत ज़्यादा खरीद रहे हो, बदले में आप पे करते हो, ठीक है। तो जिन कंट्रीज़ की population ज़्यादा है या फिर वहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ है वो इतना डेवलप नहीं कर पा रही, या फिर गवर्नमेंटल पॉलिसीज़ ऐसी नहीं है जिसकी वजह से लोकल मार्केट ग्रो नहीं हो पा रहा, हमें वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्ट करना पड़ता है, इवेंचुअली उससे हमें काफ़ी सारे फाइनेंशियल लॉसेज होते हैं, ठीक है। 2016 में एक नंबर में क्वेश्चन आया था, how is the favourable balance of trade an indicator of economic development of country. Simple सी बात है, हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हम ज़्यादा बेच रहे हैं, तो इवेंचुअली हमारे पास उतना ज़्यादा पैसा आ रहा है, हमारे फाइनेंशियल रिजर्व्स बढ़ रहे हैं, जिससे इवेंचुअली हमारी कंट्री की डेवलपमेंट के अंदर हम उस पैसे को लगा सकते हैं और हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है टाइप्स ऑफ international trade. तो दो तरीके का, एक है बाईलेटरल, एक है मल्टीलेटरल। नाम से समझ आ रहा है, बाई यानी कि दो कंट्रीज़ के विदिन हो रहा है, दो कंट्रीज़ के बीच में हो रहा है। सो बेसिक सी बात है, वो एक एग्रीमेंट के अंदर एंटर करती है, यानी दोनों की बातचीत होती है, अग्री करती है ट्रेड के अंदर कि हमें ऑन स्पेसिफाइड कॉमोडिटीज़, ठीक है, मैं तुम्हें ये दूंगा, बदले में तुमने ये देना है, या फिर पैसा वगैरह जो भी है वो उनके बीच का एक अग्रीमेंट होता है। मल्टीलेटरल ट्रेड है, it is conducted with many trading countries, ठीक है। अब इंडिया है, इंडिया ऐसा तो नहीं है सिर्फ एक कंट्री के साथ ट्रेड करती है, राइट। हम यूएसए से भी करते हैं, रशिया से भी करते हैं, जापान से भी करते हैं, सिंगापुर से भी करते हैं, अच्छे बहुत सारी कंट्रीज से करते हैं। तो आपके मल्टीलेटरल ट्रेड है, यानी मल्टीपल ट्रेडिंग पार्टनर्स है, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है कि जो कंट्रीज़ हमारे लिए फेवरेबल हैं, हम उनको मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस भी ग्रांट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इंडिया के केस के अंदर हम रशिया को ये स्टेटस ग्रांट कर सकते हैं, because बहुत टाइम पे, वॉर के टाइम पे रशिया ने हमारी हेल्प की है ट्रेड टर्म्स के ऊपर। अभी ऑयल के प्राइसेस इतने ज़्यादा हाई हो गए थे, उसके बावजूद भी रशिया से हमें काफ़ी सही टाइम पे ऑयल जो है वो एक्सपोर्ट करता रहा है टाइमली, ठीक है। सिमिलरली हम इसराइल को भी मान सकते हैं, कश्मीर के अंदर उन्होंने काफ़ी सारे अच्छे मेजर प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, तो जो आपके लिए फेवर दे रहे हैं उनको आप मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा भी दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, तो that is free trade या फिर ट्रेड Liberalisation. नाम से समझ में आ रहा है free trade, यानी आपने रिस्ट्रिक्शंस को रिड्यूस कर दिया है, ठीक है। So basically it is an act of opening up economies for trading. तो पॉलिटिकल साइंस के अंदर जो हमारा नाइन्थ चैप्टर है Globalisation, पहली बुक का, उसमें हम डिटेल में इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा बहुत I think आपको आइडिया होगा अगर आपने पढ़ लिया है। तो Liberalisation से मतलब है कि हमने अपनी इकोनॉमीज़ को, बॉर्डर्स को खोल दिया है, रिस्ट्रिक्शंस हटा दिए, कोई भी कंट्री आके हमारी कंट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकती है, अपना पैसा लगा सकती है, आ, हमारे जो ट्रेड टर्म्स होंगे उनके ऊपर हम थोड़ा नेगोशिएट कर सकते हैं, हम टैरिफ्स थोड़े कम लगा सकते हैं जो जिन नेशंस के साथ हमारे अच्छे रिलेशंस हैं या जिनसे हमें फ़ायदा हो सकता है ट्रेडिंग टर्म्स के ऊपर, ठीक है। So it is done by bringing down trade barriers like tariffs, ठीक है। आपने अपने बॉर्डर्स को खोल दिया है, तो इसमें इवेंचुअली हम अलाउ कर रहे होते हैं goods and services from everywhere to compete with domestic products and services. हमारी मार्केट के अंदर बाकी कंट्रीज़ के प्रोडक्ट्स भी आते हैं जो इवेंचुअली हमारी लोकल मार्केट्स के अंदर कम्पीट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो Globalisation का, अच्छा अब इसके नेगेटिव इंपैक्ट हम देख लेते हैं, बेनिफिट हमने देख लिया। नेगेटिव इंपैक्ट ये है कि अनईक्वल अपॉर्चुनिटीज़ होती है, ठीक है। इवेंचुअली क्या होता है, हमारे जो लोकल ट्रेडर्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा होता है, ठीक है। इसके अलावा imposition of unfavourable conditions, as I told you कि नाइन्थ चैप्टर के अंदर जब हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ेंगे तो हम बहुत डिटेल में पढ़ रहे हैं, हमें अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हम डिटेल में आंसर इसको बना के लिख सकते हैं। सो मेक श्योर उस चैप्टर को अच्छे से पढ़े ताकि इन आंसर्स को आप इजीली दे पाए। सेकंड पॉइंट से हमारा मतलब ये है कि अब बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस है, आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, डब्ल्यूटीओ हो गया, तो इनके अंदर डेवलप्ड जो कंट्रीज़ है उनका डोमिनेंस होता है, ठीक है, जिससे इवेंचुअली जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ है उनके ऊपर कुछ पॉलिसीज़ को फोर्सफुली डाला जाता है, ठीक है, तो उनके लिए अनफेवरेबल कंडीशंस इंपोज की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है डोमिनेंस ऑफ डेवलप्ड कंट्रीज़, ये हमने पढ़ लिया है कि जितने भी ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं उसके अंदर डेवलप्ड कंट्रीज़ की सुपीरियरिटी हमेशा रहती है, ठीक है। अब इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है, countries need to be cautious about dumped goods, ठीक है। जब हम किसी भी कंट्री के साथ ट्रेड कर रहे होते हैं तो हम सस्ते गुड्स खरीद लेते हैं, जिससे इवेंचुअली हमारे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को बहुत सारा नुकसान होता है। एग्जाम्पल है चाइना से हम इतना सारा क्रैकर और ये सारी चीज़ें लेके आते हैं सस्ते रेट के ऊपर, इंटरनेशनल जब भी हम ट्रेड करते हैं उसके साथ, तो वो बहुत सस्ते गुड्स आते हैं। So compare to Indian producers हम उनके गुड्स को प्रेफर करते हैं because वो सस्ते होते हैं, तो that is dumped goods. तो हमें इसके लिए भी बहुत ज़्यादा कॉशियस होना चाहिए because eventually इससे जो हमारे लोकल ट्रेडर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, डोमेस्टिक जो भी हमारा सिस्टम है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा होता है, ठीक है, क्योंकि इवेंचुअली उनके गुड्स तो बिकते नहीं है, है ना, हम चाइना वालों के खरीदते रहते हैं। तो 2016 में क्वेश्चन आया था एक नंबर के अंदर, हमें पॉजिटिव एस्पेक्ट बताना है ट्रेड लिबरलाइजे-, Liberalisation का, उसका हम यही बता सकते हैं कि इवेंचुअली इससे foreign investment आती है, किसी भी कंट्री के अंदर पैसा आता है, जब इन्वेस्टमेंट होती है तो उस कंट्री की डेवलपमेंट होती है, ये एक पॉइंट हम लिख सकते हैं। लेकिन इसके बहुत सारे नुकसान भी है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो 1948 के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी, हमने पढ़ा था कि पोस्ट वर्ल्ड वॉर एरा के अंदर 1945 के बाद काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई गई थी ट्रेड को मैनेज करने के लिए, ठीक है। तो गैट को बनाया गया था, इसकी फुल फॉर्म है general agreement on trade and tariffs, ठीक है। To liberalise the world from high custom tariff and restriction, इसका ये बेसिक एम था। उसके बाद 1994 के अंदर जो मेंबर्स होते हैं इसी ऑर्गेनाइजेशन के, वो डिसाइड करते हैं कि अब हम एक परमानेंट इंस्टीट्यूट बनाएंगे। ये था एक इंस्टीट्यूट, लेकिन अभी तक इतना ज़्यादा नहीं चल रहा था, ठीक है। तो यूएन की हेल्प से 1995 के अंदर जनवरी के अंदर गैट को डब्ल्यूटीओ के अंदर ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है, which is world trade organisation. अब अगर हम देखते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के क्या फंक्शन है, तो सबसे पहला it set rule for global trading system, ठीक है। तो international trade के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन सेट करता है। सेकंड, अगर मेंबर स्टेट्स के बीच में कोई भी डिस्प्यूट हो गया तो उसको रिजॉल्व कराने का काम किसका है, डब्ल्यूटीओ का। Third, covers trade and services, banking, telecommunication, सारी चीज़ के अंदर इसको बेसिकली international trade को लेके ये मेजर रूल्स और गाइडेंस दे रही होती है सॉर्ट ऑफ, ठीक है। अब इसको क्रिटिसाइज और अपोज किया जाता है दैट इस ऑर्गेनाइजेशन ने रिच और पुअर यानी डेवलप्ड और अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग कंट्रीज़ के बीच के गैप को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है, वाइडन कर दिया है। अगेन वही सेम रीजंस है कि यहाँ पे उन्हीं की डोमिनेंस चलती है, जो भी इन्फ्लुएंशियल नेशंस है वो डब्ल्यूटीओ के अंदर वो अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग पॉलिसीज़ को फ्रेम कराते हैं, ठीक है। एंड, uh, काफ़ी सारी जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है उन्होंने अभी तक अपनी मार्केट्स को ओपन नहीं किया है डेवलपिंग कंट्रीज़ के प्रोड्यूसर्स के लिए, ठीक है। वो अभी भी तो ऑब्वियसली उससे क्या हो रहा है, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है वो अपने जो मार्केट है उसके अंदर अपने ही सेलर्स को प्रोडक्ट्स बेचने देती है, बाहर की कंट्रीज़ को अलाउ नहीं करती है। तो अपना तो डोमेस्टिक जो सेलर है उनका तो फ़ायदा हो रहा है, लेकिन खुद बाहर की कंट्रीज़ के अंदर जाके अपने प्रोडक्ट्स को बेच रही होती है, ठीक है। तो ये सिस्टम है। इसके अलावा इसमें यही है कि हेल्थ के इश्यूज़ या वर्कर राइट, चाइल्ड लेबर और एनवायरनमेंट को पूरे तरीके से इग्नोर किया जाता है, बिकॉज ऑब्वियसली जब आप एक इंडस्ट्री बना रहे हो, कंपनी बना रहे हो, तो उसके अंदर वर्कर्स के भी बहुत सारे राइट्स होते हैं, चाइल्ड लेबर नहीं होती है, एनवायरनमेंट को भी बहुत क्रूशियल टर्म्स पे ये चीज़ें इम्पैक्ट कर रही होती है, तो इन मुद्दों पर डिस्कशन ही नहीं होता है, ठीक है। तो ये इसकी क्रिटिक्स हैं। अच्छा, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन दी गई है कि डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, जिनेवा के अंदर, जो कहाँ है, स्विट्जरलैंड के अंदर, ठीक है। एज ऑफ 2016 164 मेंबर कंट्रीज है इसके अंदर, and India has been one of the founding members of WTO, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है यार रीजनल ट्रेड ब्लॉक्स। तो इससे पहले जो हमने पढ़ा डब्ल्यूटीओ पढ़ा, ठीक है, तो वो बेसिकली क्या है, वो एक इंटरनेशनल ट्रेडिंग ब्लॉक है, यानी कि थ्रू आउट द वर्ल्ड कोई भी कंट्री उसको ज्वाइन कर सकती है, उसकी पॉलिसीज वगैरह के अंदर पार्टिसिपेट कर सकती है, ठीक है। लेकिन regional trading blocks particular region के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं एंड उसी के मेंबर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल यूरोपियन यूनियन, जो अगेन हमारा क्लास ट्वेल्थ पॉलिटिकल साइंस का फोर्थ चैप्टर है न्यू सेंटर ऑफ पावर, उसके अंदर हम ईयू या एशियन को डिटेल में पढ़ के आए हैं, है ना।
तो ईयू की अगर हम बात करते हैं तो ईयू एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर यूरोप के मेंबर्स उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब काफ़ी सारे यहाँ पे बेनिफिट्स है कि ये आपस में ट्रेड करते हैं, ठीक है, जिससे इवेंचुअली एक तो पास पास कंट्रीज़ है तो इनका ट्रांसपोर्टेशन टाइम घट गया, ठीक है। सेकेंडली इनकी एक ही करेंसी है यूरो, जो इवेंचुअली इनको फाइनेंशियल रिजर्व्स के अंदर बेनिफिट बहुत ज़्यादा करती है, ठीक है। अगर हम यूएसए के साथ ट्रेड करते हैं तो हम डॉलर्स के अंदर कर रहे होते हैं, ठीक है, जिससे इवेंचुअली हमें लॉस हो रहा होता है, लेकिन क्योंकि इनकी सिमिलर करेंसी है तो इनको लॉस नहीं होता है, ठीक है, इनको कहीं ना कहीं बेनिफिट होता है। इनकी एग्रीकल्चरल पॉलिसीज़ काफ़ी ज़्यादा सेम है, तो ये होता है एक रीजनल ट्रेड ब्लॉक बनाने का, ठीक है। So they encourage trade between countries with geographical proximity, यानी पास पास है, ठीक है। एशियन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे साउथ ईस्ट एशियन नेशंस आते हैं, ठीक है। अब इनमें बेसिकली ये रिस्ट्रिक्शंस को हटा देते हैं, ठीक है। And these bloc remove trade tariffs within the member nation and encourage free trade. Free trade के ऊपर एम्फेसिस किया जाता है कि कोई भी टैक्स ड्यूटीज वगैरह हम ज़्यादा नहीं लगाएंगे, ठीक है। अब these are developed as a response to the failure of global organisation, ठीक है। हमने पढ़ा कि जो हमारी डब्ल्यूटीओ वगैरह है वहाँ पे डेवलप्ड कंट्रीज़ की इन्फ्लुएंस ज़्यादा होती है, तो इन्हीं सारी प्रॉब्लम्स के रिस्पॉन्स में लोगों ने सोचा कि बेटर है हम खुद का बना लेते हैं, उसके अंदर एटलीस्ट हमारी तो चलेगी ना, तो पाँच छः मेंबर्स मिलके बना लेते हैं। ईयू के अंदर काफ़ी सारे मेंबर्स हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर चार पाँच चार पाँच मेंबर है, ठीक है। अब आज के टाइम पे अगर हम बात करते हैं तो ऑलमोस्ट 120 रीजनल ट्रेड ब्लॉक्स है एंड वर्ल्ड का 52% वर्ल्ड जो ट्रेड है वो इन्हीं रीजनल ब्लॉक्स के अंदर इन बिटवीन हो रहा होता है, ठीक है। सो कंपेयर टू इंटरनेशनल ये बॉडीज़ भी बहुत ज़्यादा सही है, because international के अंदर बहुत सारे मेंबर्स हो जाते हैं, बहुत खिचपिच मची रहती है, तो इससे बेटर है तीन चार लोग मिलकर अपना बना लो, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं कि concerns related to international trade. पहले कुछ बेनिफिट्स पढ़ लेते हैं, क्या क्या बेनिफिट होता है। So it leads to regional specialisation, ठीक है। सेकेंड आता है higher level of production. Next है बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। इसके अलावा world wide availability of goods and services, कोई भी सर्विस या गुड आपकी कंट्री के अंदर अवेलेबल नहीं है, आप दूसरी कंट्री से उसको इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। Equalisation of prices and wages, because अब जब international trade इतना ज़्यादा हो गया है तो प्राइसेस के ऊपर मेजर फोकस किया जाता है, ठीक है। एंड वेजेस के ऊपर भी, because laws काफ़ी कंट्रीज़ के अंदर सिमिलर है कि आपको इतना मिनिमम वेज देना ही पड़ेगा, ठीक है। And diffusion of culture and knowledge. तो अभी तक international trade के अंदर हम सिर्फ गुड्स की बात कर रहे थे, सर्विसेज भी बहुत ज़्यादा इंटरचेंज होती है ना, आउटसोर्सिंग होती है कि यूएसए के जो बंदे हैं वो इंडियन इंजीनियर्स को हायर कर रहे हैं, है ना, तो इनका नॉलेज वहाँ पे एक तरीके से ट्रेड हो रहा है, आपको पैसा मिल रहा है, सैलरी मिल रही है उसके बदले में, आप दूसरी कंट्री के अंदर जाके भी जॉब कर सकते हो, तो ये भी उसके अंदर आता है, बट हम यूजुअली गुड्स को ही इंक्लूड कर रहे होते हैं, ठीक है। अब इम्पैक्ट देख लेते हैं, इसके नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, अनइवन लेवल ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है, because जहाँ पे foreign investment आ रही है उस एरिया को तो डेवलपमेंट हो रही है, वहाँ पे अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहे हैं, लेकिन जिन एरियाज़ के अंदर नहीं आ रही है वहाँ पे अनइवन स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट है एक्सप्लॉयटेशन ऑफ रिसोर्सेज, जितना ज़्यादा अब हम ट्रेड कर रहे हैं हम रिसोर्सेज को उतना ज़्यादा एक्सट्रैक्ट करते जा रहे हैं। डिफॉरेस्टेशन बहुत मेजर स्केल पे हो रही है। इसके अलावा एमएनसीज जो है वो काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन फैला रही होती है, ठीक है।
एंड नेक्स्ट है रिवर बेसिन्स जो है वो भी सोल्ड ऑफ कर दिए हैं प्राइवेट ड्रिंकिंग वाटर कंपनीज को, ठीक है। तो जो natural resources थे उनको भी अब प्राइवेट कंपनीज या प्राइवेट ओनर्स ओवरटेक करने लग रहे हैं, ठीक है। सो ये थे उसके कुछ बैड इम्पैक्ट्स, याद रखना, क्वेश्चन आ सकता है तो आप डिटेल में डिस्क्राइब करके लिख सकते हो। नेक्स्ट आता है ports gateway of international trade, ठीक है। तो जितने भी हमारे हार्बर्स हैं या ports हैं, they are regarded as the chief gateway for international trade, ठीक है। अब जो कार्गोज हैं एंड ट्रैवलर्स है, ये एक पार्ट ऑफ वर्ल्ड से दूसरे पार्ट ऑफ वर्ल्ड के लिए ports के थ्रू ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। अब ports के अंदर हमें फैसिलिटीज़ होती है डॉकिंग की, लोडिंग की, अनलोडिंग की, स्टोरेज फैसिलिटीज़ एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। आगे चलते हैं तो पोर्ट अथॉरिटीज़ को काफ़ी सारे अरेंजमेंट्स बनाने होते हैं। पहले नेविगेबल चैनल्स को मेंटेन करना है, because obviously जब एक पोर्ट एक कंट्री से, सॉरी एक शिप एक कंट्री से दूसरी कंट्री के अंदर सामान लेके जा रहा है, so they need to make sure कि विद इन जो रास्ता है वो नेविगेबल है या नहीं, शिप जा सकती है या नहीं, वेदर कैसा है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। इसके अलावा अरेंजिंग टग्स एंड बैरेजेस, मतलब ऑब्वियसली उनको जब टग्स एक तरीके से वो लगाया जाता है ना, कुछ रस्सी के थ्रू बांध के रखा जाता है कुछ भी, वो सारी चीज़ें अरेंज करनी है। नेक्स्ट है providing labour and managerial services, आपको मैनेजमेंट उसका प्रॉपर मेंटेन करके रखना है, साथ के साथ लेबर चाहिए होता है सामान को लोड अनलोड करने के लिए, ठीक है। अब आता है इंपॉर्टेंस ऑफ पोर्ट, हम जज करेंगे the size of cargo and the number of ships handle. जो भी पोर्ट ज़्यादा कार्गो को हैंडल कर सकता है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर इतना वेल डेवलप्ड है, उसके पास लेबर इतनी है कि वो टाइमली सामान को लोड अनलोड कर देते हैं, प्रॉपर स्टोरेज सिस्टम है एंड ज़्यादा से ज़्यादा शिप्स को हैंडल कर सकता है, वो पोर्ट उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इसके थ्रू हम जज करते हैं दो फैक्टर्स है। अब आ जाते हैं भाई टाइप्स ऑफ पोर्ट। बहुत सारे ports हैं based on different different criterias. अगर हम कार्गो हैंडल के बेसिस पे देखते हैं तो तीन हैं। सबसे पहला इंडस्ट्रियल ports, तो बेसिकली ये बल्क कार्गो के अंदर स्पेशलाइज करते हैं। इंडस्ट्रीज़ का जो भी सामान होता है, जैसे ग्रेन हो गया, शुगर और ऑयल हो गया, केमिकल्स हो गया, इनके ट्रेड के अंदर ज़्यादातर इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। सेकंड है कमर्शियल ports, तो यूजुअली ये जनरल कार्गो को हैंडल कर रहे होते हैं, जो भी पैक्ड प्रोडक्ट्स या मैन्युफैक्चर्ड गुड्स होते हैं, पैसेंजर्स भी इनके थ्रू ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कॉम्प्रिहेंसिव पोर्ट, तो ये बल्क और जनरल कार्गो दोनों को ही हैंडल कर रहे होते हैं एंड ज़्यादातर जो वर्ल्ड के जो ग्रेटेस्ट ports हैं वो कॉम्प्रिहेंसिव ports की कैटेगरी में ही आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है बेस्ड ऑन लोकेशन, दो तरीके के, एक है इनलैंड पोर्ट, एक आउटलैंड पोर्ट। नाम से समझ में आ रहा है इनलैंड, यानी कि ये सी से थोड़ा सा दूर अंदर की तरफ लोकेटेड होते हैं, ठीक है। अब जैसे ये पोर्ट है, अब ये लिंक कैसे होगा, ये सी है, ये एक कैनाल या रिवर के थ्रू लिंक होगा, ठीक है। तो सी तक बड़ी वेसल्स आती है, उसके बाद छोटी वेसल्स के थ्रू, नहीं नहीं सॉरी सॉरी, ये आउटलैंड पोर्ट के अंदर, हाँ ठीक है। Such ports are accessible to flat bottom ships और बार्जेस, ठीक है। छोटी शिप्स या फिर फ्लैट शिप्स के लिए एक्सेसिबल होते हैं because सी को क्रॉस करके उन्हें किसी छोटी रिवर या कैनाल के थ्रू वहाँ तक पहुँचना होता है, ठीक है। एग्जाम्पल दिया हुआ है मैनचेस्टर्स जो है वो एक कैनाल के थ्रू लिंक है, मेम्फिस जो है वो मिसिसिपी रिवर के ऊपर है। इसके अलावा डुसबर्ग और मेनहेम राइन रिवर के ऊपर है। सिमिलरली जो कोलकाता पोर्ट है हमारा इंडिया का, that is on Hooghly river, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आउटलैंड पोर्ट की, तो ये जो ports होते हैं ये एक्चुअल पोर्ट से थोड़ा दूर होते हैं। ये हमारा मेन पोर्ट है सपोज, ठीक है, ये हमारा आउटलैंड पोर्ट है, ठीक है। अब मेन पोर्ट तक हमारी बड़ी शिप्स आ जाती है, ठीक है, लेकिन उसके बाद का जो रास्ता है उस पर बड़ी शिप्स नहीं जा सकती, तो यहाँ पे आके उसके सामान को अनलोड किया जाता है, फिर छोटी शिप्स या छोटी वेसल्स के अंदर दोबारा से लोड करके उसको अंदर आउटलैंड पोर्ट के ऊपर भेजा जाता है, जिससे इवेंचुअली वो विद इन कंट्री फिर डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एथनेस के अंदर जो एथनेस है वो मेन पोर्ट है, उसका आउट पोर्ट कौन है, पायरस, कहाँ पे है ये, ग्रीस के अंदर, ठीक है। आगे चलते हैं बेस्ड ऑन फंक्शन। तो बेस्ड ऑन फंक्शन काफ़ी सारे हैं। पहला है ऑयल ports, तो बेसिकली नाम से समझ में आ रहा है that they deals with processing and shipping of oil, ठीक है। अब काफ़ी सारे टैंकर ports होते हैं और काफ़ी सारे रिफाइनरी ports होते हैं। टैंकर ports जहाँ पे स्टोर किया जाता है इनको एक तरीके से, एंड रिफाइनरी ports जहाँ पे इनको रिफाइन भी किया जाता है, एंड उसके बाद मे बी इनको transport या ट्रेड जो भी किया जाता है वो होता है। टैंकर ports के अंदर एग्जाम्पल है ये, बहुत वियर्ड वियर्ड से नाम आप खुद ही पढ़ लेना, ठीक है। नेक्स्ट रिफाइनरी पोर्ट के अंदर है गल्फ ऑफ पर्शिया, ठीक है। नेक्स्ट आता है ports ऑफ कोल। तो ये ओरिजिनली अगर हम बात करते हैं तो पहले कॉलिंग पॉइंट्स हुआ करते थे, मतलब जहाँ पे पहले शिप्स आके रिफ्यूल होती थी या फिर पानी वगैरह लेती थी या फूड आइटम्स लेती थी, सॉर्ट ऑफ कॉलिंग ports थे, ठीक है, रिफ्यूलिंग होती थी। लेकिन बाद में इनको कमर्शियल पोर्ट के अंदर डेवलप कर दिया गया। हम पहले वाले जो टाइप पढ़ के आए थे, कार्गो हैंडल में पढ़ के आए थे कि कार्गो के अंदर जो बल्क के अंदर जो सामान होता है जनरली उसको हैंडल किया जाता है। एग्जाम्पल है अडेन हो गया, होनोलुलु हो गया या फिर सिंगापुर हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं तो नेक्स्ट इज पैकेट स्टेशन, इनको हम फेरी ports भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली पैकेट से समझ आए कि ये मेल या फिर पैसेंजर के ट्रांसपोर्टेशन को डील करते हैं, यूजुअली शॉर्टर डिस्टेंस के लिए, ज़्यादा लोगों के लिए नहीं डील आउट करते हैं, ठीक है। अब यूजुअली जो ये स्टेशंस होते हैं ये पेयर्स के अंदर लोकेटेड होते हैं in such a way that they face each other, यानी अपोजिट डायरेक्शन में इस तरीके से आगे सामने सामने, ठीक है। जैसे कि डोवर हो गया इंग्लैंड के अंदर, कैलरिस हो गया फ्रांस के अंदर, ठीक। नेक्स्ट पोर्ट आता है एंट्रीपोर्ट पोर्ट। तो बेसिकली यहाँ पे गुड्स और जो ओके सो इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, सपोज ये है, सबसे बेस्ट एग्जांपल है सिंगापुर। तो यहाँ पे किसी दूसरे पोर्ट के थ्रू सामान आता है, ठीक है, एंड इस सामान को विद इन कंट्री ना डिस्ट्रीब्यूट करके यहीं से किसी दूसरी कंट्री को एक्सपोर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। तो सॉर्ट ऑफ ये कलेक्शन सेंटर्स है जहाँ पे गुड्स को लाया जाता है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से एक्सपोर्ट के लिए। आप डिफरेंट कंट्रीज से लाए हो लेकिन यहाँ पे लाके आपने कलेक्ट किया है और उसके बाद डिफरेंट कंट्रीज में आप दोबारा से उसको एक्सपोर्ट करोगे। आपने पहले इंपोर्ट किया लेकिन उसको ही उसी सेम गुड को आप एक्सपोर्ट कर रहे हो वहीं से ही, ठीक है। जैसे सिंगापुर जो है वो एशिया के लिए एंट्री पोर्ट का काम करता है, सिमिलरली यूरोप के लिए रोटरडम है एंड बाल्टिक रीजन के लिए कोपेनहेगन है, ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं तो लास्ट आता है हमारा नेवल पोर्ट। नाम से समझ में आ रहा है कि ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस के लिए होता है, ठीक है। तो ये यूजुअली वारशिप्स को सर्व करता है एंड यहाँ पर रिपेयर वर्कशॉप्स होती है उनके लिए, या फिर इनको जो भी आ, इन, वो भी चाहिए होते हैं वेपन्स या जो भी इंस्ट्रूमेंट वगैरह इनको सॉर्ट ऑफ चाहिए होता है, वो इनकी बेसिक नीड्स को ये फुलफिल करते हैं। For example Kochi and Karwar port in India, ठीक है। 2020 के अंदर सैम्पल पेपर में पाँच नंबर में क्वेश्चन आया था, the chief gateways of world of international trade are harbours and ports. आपको जस्टिफाई करना है, ठीक है। आप इसके टाइप्स भी लिख सकते हो अपने आंसर को इन्हांस करने के लिए। सेकेंडली, यही सेम टॉपिक हम सेकंड बुक के अंदर जब ट्रेड के बारे में पढ़ रहे होंगे तो वहाँ भी पढ़ रहे होंगे इस चीज़ के बारे में, तो आप दोनों ही चैप्टर्स का मर्ज करके कंपाइल करके लिख सकते हो, ठीक है। So here we came to the end of the video, ठीक है। एक बार समराइज कर लेते हैं। तो बेसिकली पहले हमने ट्रेड पढ़ लिया एंड उसके बाद हमने Barter system के बारे में डिस्कस किया कि Barter system से जो प्रॉब्लम्स होती थी करेंसी की, आफ्टर जब करेंसी डेवलप हो गई तो Barter system की उस प्रॉब्लम को ओवरकम कर लिया गया, ठीक है। उसके बाद हमने बेसिकली हिस्ट्री पढ़ी international trade की। तो पहले एंशियंट टाइम्स के अंदर ट्रेड जो था वो लोकल मार्केट्स तक रिस्ट्रिक्टेड था और बेसिक नीड्स के लिए ही ट्रेड को किया जाता था। लेकिन जब लोगों के पास पैसा आने लगा, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम थोड़ा बहुत डेवलप होने लगा, तो दूर दराज के एरिया से लग्जूरियस आइटम्स को इम्पोर्ट करने लगे लोग, ठीक है, उनको खरीदने लग गए। उसके बाद फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास यूरोपियन कॉलोनिज्म हो गया, फिर हमने स्लेव ट्रेड का एग्जाम्पल पढ़ा, ठीक है। उसके बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन आया एटीन सेंचुरी के आसपास, सेवनटीन एटीन में। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के दौरान क्या हुआ, जो यूरोपियन नेशंस थे वो अपनी कॉलोनी से रॉ मटेरियल को लेके आते थे, उनका फिनिश प्रोडक्ट्स बनाते थे एंड दोबारा से उनको कॉलोनीज के अंदर जाके सस्ते दामों के ऊपर बेचते थे, इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद नाइनटीन सेंचुरी के अराउंड वर्ल्ड वॉर हमें देखने को मिले, ठीक है, जिससे इवेंचुअली ट्रेड टैरिफ्स बढ़ गए, रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज हो गई। फिर उसके बाद जब पोस्ट वॉर पीरियड आया, यानी वर्ल्ड वॉर सेकेंड तक खत्म हो गए 1945 के बाद यूएन आई एंड काफ़ी सारी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन आई जिन्होंने इन ट्रेड जैसी जो एलिमेंट्स थे उनको कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया, रेगुलेट करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद हमने बेसिस ऑफ international trade के अंदर काफ़ी सारे पॉइंट्स पढ़े कि किन किन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, natural resources के ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद साइज ऑफ population बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। फिर हमारा economic development बहुत ज़्यादा मेजर फैक्टर है कि किस स्टेज के ऊपर है वो, एक एग्रो बेस्ड कंट्री या फिर इंडस्ट्रियलाइज कंट्री है, ठीक है। उसके बाद foreign investment और transport भी इम्पैक्ट करते हैं, ठीक है। Balance of trade के अंदर नेगेटिव पॉजिटिव बहुत इंपॉर्टेंट है। दो तरीके का ट्रेड होता है, बायलेटरल एंड मल्टीलेटरल। उसके बाद Liberalisation से मतलब है हमारा free trade, काफ़ी सारे बेनिफिट्स भी हैं, लेकिन नुकसान यही है कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाती है, इक्वल एक्सेस नहीं होता है डेवलपिंग कंट्रीज़ के पास रिसोर्सेज का, ठीक है। उनके साथ अनफेयर ट्रीटमेंट होता है sort of, because again developed countries की बहुत ज़्यादा बनती है उधर, उन्हीं की चलती है सॉर्ट ऑफ। उसके बाद हमने रीजनल ट्रेड ब्लॉक्स को पढ़ा, ठीक है, आ, क्योंकि जब international trade ब्लॉक से उनको बेनिफिट नहीं हो रहा था तो अपने रीजन वाइज ट्रेड ब्लॉक्स को बनाने लगे एंड बहुत अच्छे खासे चल रहे हैं, ठीक है। Fifty two percent world trade अभी उन्हीं से ही गवर्न हो रहा है। ओके, उसके बाद हमने कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को डिस्कस किया एंड then उसके बाद हमने ports को डिस्कस किया, ठीक है। तो ports के टाइप्स को ध्यान रख लेना, cuet के अंदर एक दो नंबर के अंदर फॉर श्योर बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है।
सो यहाँ पे हमारा चैप्टर खत्म होता है। आई होप आपको video पसंद आया हो। अगर आपको लेक्चर से थोड़ी सी भी हेल्प मिलती है तो video को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। That's all for today, see you in next, bye bye.